फिल्म इंडॉस्ट्री में इन्हें प्यार से बुलाते हैं बड़े से बड़े सूपर स्टार्ज अन्ना जीहां बात कर रहें हम बलवान सुनील शेटी की इनका जन्म 11 अगस्त सन 1961 मुल्की में हुआ इनके पास बहुत सारे उडूपी रेस्ट्रोंज हैं और कपड़ों के बुटीक्स नबबे के दशक में सुनील शेटी ने शुरुवात की थी पहलाज नहलानी की फिल्म एक और फॉलात से पर ये फिल्म पूरी नहीं हो सकी और सुनील शेटी का सपना जरा अधूरा नजर आने लगा लेकिन सुनील शेटी ने हार नहीं मानी और फिर सन 1992 में फिल्म आई और इसी फिल्म में सुनील शेटी ने दिखा दिया कि एक एक्शन हीरो कितना दंदार हो सकता है फिल्म को बहुत से लोगों ने पसंद किया और उसके बाद दूसरी रिलीज हुई अक्षे कुमार के साथ वक्त हमारा है जिब फिल्म हिट साबित हुई और अक्षे कुमार और सुनिल शेटी की जोड़ी को खूब सराहा गया उसके बाद सुनिल शेटी ने संजीता फिल्म में काम किया हाना कि ये फिल्म भी एक्षिन पैक्ट ही थी ये फिल्म रही पहचान इसमें इनके साथ थे सैफ अलिखान शिल्पा शेरोटकर और मधू शुरू शुरू में सुनिल शेटी के डालर डिलिवरी को क्रिटिसाइज किया जाता था और उसके बाद शेटी ने खूब मेहनत की और अपनी कॉमिक टाइमिंग से भी सबका दिल जीत लिया अक्षे कुमार के साथ फेर इन्होंने एक ब्लॉकबस्टर फिल्म में काम किया और ये फिल्म थी मोहरा पर अभी तक सुनिल शेटी बत और सोलो हीरो अपनी जगा नहीं बना पाए थे और तब इनकी डबल रोल वाली फिल्म आई गोपी किशन जो की एक तमिल हिट अब सार पुलिस हंड्रेट की रिमेक थी गोपी किशन में सुनिल शेटी के अभीने को सरहा गया और ये फिल्म बॉक्स आफिस पर हिट साबित हुई और फिर आई हम है बेमिसाल सुरक्षा रघुवीर गद्दार सपूर और टककर हम से सौधा करके किसी को घाटा नहीं होता और फि बहुत ही जबरदस्त इमोशन्स इन्होंने सिल्वर स्क्रीन पर उतार दिये थे सन 2000 तक आते आते सुनिल शेटी ने अपनी एक मजबूत जगा बना ली थी फिल्म इंडस्ट्री में और इन्हें बेस्ट विलन के आवार्ट से नावाजा गया था फिल्म धड़कन के लिए और इसके सीकुल ने भी सभी को हसाया फिल्मों में एक्टिंग करते करते सुनिल शेटी ने अपनी प्रड़क्शन कंपनी भी बनाई जिसका नाम रखा पॉपकॉन मोशन पिक्चर लिमेटेड सुनिल शेटी एक ऐसे कलाकार जिन्होंने कड़ी मेहनत की अपनी डालोग डि लिवरी सुधारी एक्शन हीरो से कंप्लीट हीरो तक का सफर इन्होंने तैय किया मल्टी स्टार फिल्म्स हो या फिर सोलो हीरो की फिल्म्स सुनिल शेटी कभी भी अननोटिस्ट नहीं गए अगर हम सुनिल शेटी के नजी जीवन की तरफ रुख करें तो हमें पता चलता है कि इनका विभा माना शेटी से हुआ था इनके दो बच्चे हैं अथिया और अहान इनकी पतनी माना एक एंजियो भी चलाती है सुनिल शेटी को कई बार सपोर्टिंग अक्टर के लिए भी नॉमिनेट किया गया फिल्म दिलवाले, बॉर्डर, रफ्यूजी और मैं हुना बहुत कम कलाकार ऐसे होते हैं जो फिल्मी दुनिया के उतार चड़ाओं के बीच अपनी एक जगा कायम रख पाते हैं और सुनिल शेटी उन कलाकारों में से हैं भारतिय सिनेमा के इतिहास में सुनिल शेटी का नाम हमेशा गर्व से लिया जाएगा महान प्रतिभाओं की अनोखी दास्ताने जानने के लिए सब्सक्राइब करें पीपल एंड हिस्ट्री